हेलो फ्रेंड, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से GYAN RATH चैनल पर। आज मैं आपके लिए ALP CBT 2 के लिए इलेक्ट्रीशियन जो ITI का इलेक्ट्रीशियन ट्रेड है तो उसके कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को लेके आया हूँ, जो कि आपके प्रीवियस ईयर, प्रीवियस ईयर्स के जो भी एग्जाम थे उनमें से पूछे गए थे, तो उनमें से सेलेक्ट किए हैं। ये वीडियो आपको कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताएँ। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें। और जो लोग अभी हमारे चैनल पर नए हैं, जिन्होंने अभी तक GYAN RATH चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, नीचे रेड कलर में सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा, उस पर क्लिक कर GYAN RATH चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा लें। इससे ये फ़ायदा होगा कि जब कभी नई वीडियोज अपलोड की जाएंगी तो आपको इसका नोटिफिकेशन मिलता जाएगा। यहाँ पर जो है आपके गवर्नमेंट जॉब से related current affair, computer IT, engineering drawings, basic science सारे वीडियोज अपलोड किए जाते हैं। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो आइए शुरू करते हैं इलेक्ट्रीशियन ट्रेड के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो प्रीवियस ईयर्स एग्जाम में पूछे गए थे। तो ये आज जो ये क्वेश्चंस लिए हैं ये मैंने बाईलैंग्वेज यानी हिंदी और इंग्लिश दोनों में लिए हैं, जिससे कि आपको जो है कोई प्रॉब्लम ना हो। तो इसमें पहला क्वेश्चन है, Hopkinson test on DC machine is conducted as. तो जो डीसी मशीन में जो हॉपकिंसन टेस्ट होता है वो कहाँ पर होता है आपको बताना है। पहला क्वेश्चन, फुल लोड पे, नो लोड साइड, ओवरलोड पे या हाफ लोड पे। और इसका सही जवाब है जो डीसी मशीन में जो हॉपकिंसन टेस्ट होता है वो हमेशा याद रखना फुल लोड पे होता है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और जो ये रहा यहाँ पे इसका एक्सप्लेनेशन की जो हॉपकिंसन टेस्ट होता है ये मेथड होता है जो क्या होता है कि ये एफिशिएंसी ऑफ डीसी मशीन्स को कैलकुलेट करने की एक विधि है। तो कभी पूछा जाए कि ये हॉपकिंसन टेस्ट क्या है, तो अगर ऐसा कुछ पूछा जाए तो ये आपको पता होना चाहिए कि ये क्या होती है कि एक मेथड होता है, एक विधि होती है जो डीसी मशीन होती है उनकी एफिशिएंसी को चेक करने की। और हॉपकिंसन टेस्ट को हमेशा फुल लोड साइड को ही कंडक्ट करते हैं, जो फुल लोड साइड होती है उस साइड को कंडक्ट करते हैं। तो आइए अब देखते हैं आपका नेक्स्ट क्वेश्चन। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, फुल पिच वाइंडिंग में पिच फैक्टर होता है, यानी pitch factor in full pitch winding is 1, less than 1, more than 1 या 0। और इसका सही जवाब है जो फुल पिच वाइंडिंग में जो पिच फैक्टर होता है वो हमेशा लेस देन 1 होता है। तो आपको पता होना चाहिए कि जो फुल पिच वाइंडिंग होती है उसमें पिच फैक्टर हमेशा लेस देन 1 होगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आइए देखते हैं आपका नेक्स्ट क्वेश्चन। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, number of winding in double cage induction motor. Double cage induction motor में कितनी वाइंडिंग होती है? 3, 1, 2 या नन ऑफ दीज।
और इसका सही जवाब होगा जो डबल केज इंडक्शन मोटर होती है उसमें हमेशा दो वाइंडिंग होती है। तो आपको याद होना चाहिए कि जो डबल केज इंडक्शन मोटर होगी उसमें दो वाइंडिंग होगी। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब आपका क्वेश्चन है rectification is how many types. Rectification कितने प्रकार का होता है आपको बताना है। दो प्रकार का, एक प्रकार का, तीन प्रकार का या चार प्रकार का। और इसका सही जवाब है जो रेक्टिफिकेशन होता है वो हमेशा दो प्रकार का होता है। आपको पता होना चाहिए कि जो रेक्टिफिकेशन होता है वो दो प्रकार का होता है। ये सारे क्वेश्चन आपके प्रीवियस ईयर्स में पूछे गए थे। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है machine which convert AC to DC known as. जो मशीन एसी को डीसी में बदलती है उसे क्या बोलते हैं? इन्वर्टर, बोथ, कन्वर्टर या नन ऑफ these. तो आपको बताना है इनमें से कौन सी मशीन एसी को डीसी में बदलती है। और इसका सही जवाब है जो एसी को डीसी में बदलती है उसे बोलते हैं कन्वर्टर। तो आपको याद रखना है जो कन्वर्टर होता है वो एसी को डीसी में बदलता है। आइए देखते हैं आपका नेक्स्ट क्वेश्चन। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है when sodium vapour lamp switched on colour of light is. जब सोडियम वेपर लैंप को ऑन करते हैं तो लाइट का रंग कौन सा होता है आपको बताना है। वाइट, येलो, ब्लू या ग्रीन। और इसका सही जवाब है जब सोडियम वेपर लैंप को स्विच ऑन करते हैं तो उसका कलर हमेशा येलो कलर का यानी पीला कलर होता है। जब भी आपने देखा होगा जो स्ट्रीट लाइट लगी होती है तो जब उसको ऑन करते हैं तो ऑन करते समय उसका हमेशा कलर येलो कलर का होता है यानी पीले कलर का होता है। आइए देखते हैं आपका नेक्स्ट क्वेश्चन। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है diameter of 40 watt tube is. 40 watt tube का व्यास कितना होता है? 30 एम एम, अड़तीस एम एम, चालीस एम एम या 25 एम एम। और इसका सही जवाब है जो 40, 40 वॉट ट्यूब होती है उसका जो डाया होता है वो हमेशा 38 एम एम होता है। इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी 38 एम एम। आइए देखते हैं आपका नेक्स्ट क्वेश्चन। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है in diode terminology P I B stand for. P I B का पूरा नाम बताना है। Option A peak inverse voltage, peak inverse value, peak input value या नन ऑफ these. और इसका सही जवाब है जो पी आई बी होता है, जो डायोड की टर्मिनोलॉजी में उसकी फुल फॉर्म होती है option number A peak inverse voltage. P I B stand for peak inverse voltage. आइए देखते हैं आपका नेक्स्ट क्वेश्चन। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है shaft of an induction motor made of. Induction motor का शाफ्ट किसका बना होता है? Cast iron, carbon steel, silicon steel या स्टेनलेस स्टील। और इसका सही जवाब है जो इंडक्शन मोटर होती है उसका जो शाफ्ट होता है वो हमेशा कार्बन स्टील का बना होता है। Option number B carbon steel. तो याद याद रखना कि शाफ्ट जो होता है इंडक्शन मोटर का वो कार्बन स्टील का बना होता है। आइए देखते हैं आपका next question, in long distance railway use. लंबी दूरी रेलवे में हम कौन सी लाइन का यूज करते हैं? 25 K B single phase AC, ग्यारह के बी डी सी, ग्यारह K B two phase A C या नन ऑफ दीज. तो आपको बताना है लॉन्ग डिस्टेंस रेलवे में क्या यूज होता है और इसका सही जवाब है जो ऑप्शन नंबर ए पच्चीस K B single phase A C का यूज आपका लॉन्ग डिस्टेंस रेलवे में यूज करते हैं। तो इसे क्यों यूज करते हैं, इसके पीछे रीज़न ये है कि इसकी एफिशिएंसी बहुत ही ज़्यादा होती है पच्चीस K B single phase A C की, और इसका जो पावर फैक्टर होता है वो काफ़ी अच्छा होता है। पावर फैक्टर ऐसा करने से जो आपका पावर फैक्टर होता है वो इम्प्रूव होता है और इसकी जो एफिशिएंसी होती है ओवरऑल एफिशिएंसी वो बहुत ही ज़्यादा होती है। इसलिए हम जो है लॉन्ग डिस्टेंस रेलवे में पच्चीस K B single phase A C का यूज करते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अगर आपको ये नया लगे तो जो भी क्वेश्चंस तो आप उनको नोट डाउन कर सकते हैं और अगर एक बार में समझ ना आए तो वीडियो को दोबारा से देख सकते हैं। आइए देखते हैं आपका नेक्स्ट क्वेश्चन। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है Zener diode used for. Zener diode का यूज कहाँ पर होता है? रेक्टिफायर के रूप में, एम्पलीफायर के रूप में, वोल्टेज रेगुलेटर के रूप में या कन्वर्टर के रूप में। और इसका सही जवाब है जो जेनर डायोड होता है उसका यूज हमेशा एज ए वोल्टेज रेगुलेटर होता है। आपको याद रखना है कि जो जेनर डायोड होता है उसका यूज हम एज ए वोल्टेज रेगुलेटर करते हैं। और इसके इससे रिलेटेड कुछ और भी फैक्ट हैं। जो जेनर डायोड होता है वो ऑलवेज जो है आपका जो ऑपरेट होता है रिवर्स बायस में ऑपरेट होता है। तो आपको याद रखना है कि जो जेनर डायोड होता है ये भी पूछा जा सकता है कि कहाँ किस बायस में होता है, तो ये आपको याद रखना है reverse bias, reverse bias, reverse bias में ही ऑलवेज जो है जेनर डायोड कंडक्ट होता है। तो आपको याद रखना है Zener diode conduct at reverse bias और इसका यूज करते हैं वोल्टेज एम्पलीफायर की तरह। और इसमें जो है जो पीएन जंक्शन होता है इसे हाईली डोप्ड करते हैं। तो अगर कभी पूछा जाए कि जेनर डायोड में जो पीएन जंक्शन होता है वो कैसा डोप्ड होता है, तो आपको याद रखना है वो हाईली डोप्ड होगा। आपसे ऑप्शन होंगे तो वहाँ पे होगा हाईली डोप्ड, तो आपको याद रखना है जो पीएन जंक्शन होता है वो हाईली डोप्ड होता है। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है energy stored in inductor. Inductor में एनर्जी स्टोर होती है half L I square, two L I square, two या two by six L I square. तो आपको सभी को पता होगा कि जो इंडक्टर होता है उसमें जो ऊर्जा होती है वो होती है हाफ एल आई स्क्वायर, यानी एक बटे दो एल आई स्क्वायर, जहाँ पर एल आपका इंडक्टेंस होता है, आई आपकी करंट एम्पियर में होती है। तो ये तो सबको पता होगा हाफ एल आई स्क्वायर ये इसलिए लिया था क्योंकि इससे बेस आपके न्यूमेरिकल पूछे जा सकते हैं। तो किस टाइप का न्यूमेरिकल होगा तो आपको बताया जाए। जैसे ये क्वेश्चन था यहाँ पे कि the energy stored in inductor with inductance of twenty henry current five ampere, तो आपको यहाँ पे एल दिया है ट्वेंटी हेनरी और करंट दी है पाँच एम्पियर, तो आपको बताना है कि इसमें जो है कितनी एनर्जी स्टोर होगी। तो इस टाइप के न्यूमेरिकल भी आपसे पूछे जा सकते हैं। तो आप इसको कैसे सॉल्व करेंगे, तो देखिए यहाँ पे एल आपको ट्वेंटी दिया था, आई पाँच एम्पियर दी थी, तो यहाँ फॉर्मूले में रख लो आप कि हाफ एल आई स्क्वायर में अगर आप इसको रख लेंगे, एल को आपने देखो हाफ हो गया और एल की वैल्यू ट्वेंटी रख दी और जो आपका आई थी उसकी फाइव रख दी, तो ये हो गया आपका half twenty into twenty five का स्क्वायर आपका ये ट्वेंटी फाइव हो गया।
ये आपका ट्वेंटी फाइव हो गया, तो टोटल हो गई ये आपकी हाफ और ट्वेंटी इंटू ट्वेंटी फाइव करेंगे तो जब इसका टोटल करेंगे तो ये 250 जूल, तो ये एनर्जी जो है डब्लू आ गई यहाँ पे आपकी 250 जूल। तो ये ये न्यूमेरिकल इसलिए रखा कि आपसे इस टाइप्स के न्यूमेरिकल पूछे जा सकते हैं कि एनर्जी कितनी स्टोर होगी। तो यहाँ से इस तरीके से आप इन न्यूमेरिकल्स को जो है आप सॉल्व कर सकते हैं। तो ये था इससे रिलेटेड न्यूमेरिकल, इसीलिए वो फॉर्मूला रखा था। अब आपको बताना है पॉइंट स्टार्टर का प्रयोग होता है, point starter used in DC compound motor, DC shunt motor, DC series motor या दोनों में ए और बी। तो आपको याद रखना है कि जो पॉइंट स्टार्टर होता है वो हमेशा उसका यूज डीसी कंपाउंड मोटर में भी होता है और डीसी शंट मोटर में भी होता है। तो इसका यूज दोनों जगह होता है, डीसी कंपाउंड मोटर और डीसी शंट मोटर में। तो इसका जवाब होगा बोथ ए एंड बी। तो जो पॉइंट स्टार्टर होता है इसका डीसी शंट मोटर और डीसी कंपाउंड मोटर दोनों में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, in induction induction motor rotor speed is always. जो इंडक्शन मोटर होती है उसमें जो आपकी रोटर स्पीड होती है वो कैसी होती है, less than stator speed, more than stator speed, equal to stator speed या नन ऑफ these. और इसका सही जवाब होगा जो इंडक्शन मोटर होती है उसमें जो रोटर स्पीड होती है वो हमेशा लेस देन स्टेटर स्पीड होती है। बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट है। तो आपको याद रखना है कि जो इंडक्शन मोटर होगी उसमें जो आपकी रोटर स्पीड होगी, यानी जो रोटर जो रोटर होगा उसके घूमने घूमने की गति होगी वो आपके स्टेटर के घूमने की गति से हमेशा कम होगी, ये आपको याद रखना है। आइए देखते हैं आपका नेक्स्ट क्वेश्चन। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है forward voltage drop across diode is. Diode के अक्रॉस में फॉरवर्ड वोल्टेज ड्रॉप कितना होता है डायोड का, आपको बताना है। 0.5 वोल्ट, 0.7 वोल्ट, 0.8 वोल्ट या 1 वोल्ट। तो आपको हमेशा याद रखना है कि जो फॉरवर्ड वोल्टेज ड्रॉप होगा डायोड का, यानी वो हमेशा 0.7 वोल्ट होता है। तो आपको याद रखना है कि जो डायोड होगा उसका फॉरवर्ड वोल्टेज ड्रॉप हमेशा 0.7 वोल्ट होगा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है a DC welding generator है। डीसी वेल्डिंग जनरेटर में कौन सी वाइंडिंग होती है आपको बताना है। Web winding, duplex winding, lap winding या कंपाउंड वाइंडिंग। तो आपको बताना है डीसी वेल्डिंग जनरेटर में कौन सी वाइंडिंग होती है। तो इसका सही जवाब होगा जो डीसी वेल्डिंग जनरेटर होता है उसमें हमेशा हम लैप वाइंडिंग का यूज करते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि डीसी जनरेटर में कौन सी वाइंडिंग यूज होती है। तो आपको याद रखना है डीसी वेल्डिंग में आपकी लैप वाइंडिंग यूज होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका starting resistance of DC motor is. DC motor का जो स्टार्टिंग प्रतिरोध होता है वो कितना होता है, लो होता है, हाई होता है, मीडियम होता है या नन। तो जो आपको याद रखना है जो स्टार्टिंग रेजिस्टेंस होगा जो आपका डीसी मोटर का वो हमेशा लो रखा जाता है। तो याद रखना है आपका डीसी मोटर जो होती है उसका स्टार्टिंग प्रतिरोध यानी जो रेजिस्टेंस होता है वो लो होता है, कम होता है।
तो ये थे आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो आपके जो है इलेक्ट्रीशियन ट्रेड के प्रीवियस ईयर्स में पूछे गए थे। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताएं, और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर्स करना ना भूलें। और एक बात और, जो लोग हमारे चैनल पर अभी नए हैं, जिन्होंने अभी तक GYAN RATH चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, नीचे रेड कलर में सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा, उस पर क्लिक कर चैनल को सब्सक्राइब कर लें और एक बेल आइकन दिख रहा होगा तो उसको दबा लें। तो इससे ये फ़ायदा होगा कि जब कभी नई वीडियोज़ अपलोड होंगी तो आपको इसका नोटिफिकेशन मिलता जाएगा। यहाँ पर गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड सारे वीडियोज़ अपलोड किए जाते हैं, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें। नया वीडियो जल्द अपलोड होगा। धन्यवाद।